आईएस गेट पीएस्यू और टेक्निकल एक्जांस की कंपलिट हैं रिटेंट नोट के साथ ओनलाइन स्टेडी करने के लिए वीडियो की नीची दिये गई सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक कर ले और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना गुलें कि एन्वाइर्मेंटल एंजिनियरिंग यह भी आईएस गेट पीएस्यू के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है कि एन्वाइर्मेंटल एंजिनियरिंग देव आईएस में इसमें से अप्रोक्स 40-45 मार्क्स का कॉश्ण्स आते ही आते हैं तो के गेट कि एन्वाइर्मेंटल एंजिनियरिंग बहुत ही इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है इसमें इतनी चीज़े रटने की है समझने की चीज़े लेकिन साथ-साथ आपको उन चीज़ें को ध्यान रखना पड़ेगा कि वोटर कंटेंट कितना है ठीक है वोटर डिमांड कितनी होन चाहिए कोई चीज़ और जिसमें बुरी बात क्या है कि जैसे इसमें कोई रेंज आ गई जैसे 5-10 तो आपकी यह रेंज 5 से कम हो गई तो भी परेशानी है तो भी परेशानी है मतलब उस रेंज के अंदर अंदर ही हर एक सीज की क्वांटिटी होनी चाहिए अची वोटर के लिए यह फिर आप प्यूर्ट कर रहे हैं उसको ट्रेटमेंट कर रहे हो तो यह चीज़े याद करने के से बहुत सी चीजे हैं तो वीडियो देख देख करके तो सारी याद नहीं कर सकते तो आपको यह नोट से अगर रिक्वाइर्मेंट है तो वोट सब के नमबर में ने में दे रखे हैं तो वहां से आप चलो मैं यहां पर बदा देता हूँ तो आप यहां से मेरे पास ले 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 ना और बाहर से आप लोग को क्या पता अच्छे हैं या बुरे हैं तो कि आप प्रिवेस लेक्श्टे अच्छे नहीं होते हैं कुछ सब्जेक्श कहां अच्छे होते हैं कि तुम मेरे पास सारे अच्छा-च्छा आप कोई सब्सक्राइब सकते हो आइए इसके लिए गेट के लिए पीए स्यू एससे जाई एक सिवल से रिलेटेड कुछ भी तो यहां से परचेज कर लेना ठीक है यह एक बेसिक है इसमें हम इसको तीन पार्ट में कमपलेट करेंग एंड एर एंड नोईज पॉलिएशन ठीक है अगे में कमपलेट से लिए आप यह देख लो यहां पर यह यहां पर यह पार्ट है यह फुर्ट सप्लाइए इंजिनेरिंग में बोल देते हैं रोवाटर मतलब ऐसा वोटर जो हमें नेचुरली अर्थ पर मिल जाए हम उसमें की ततरी का का एटने कर सकते हैं तो सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे यह सारी चीज़े प्लानिंग वगेरा सब कुछ सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे अब बदा रहा हूं आप पर केसको देख लेना एंडी पार्ट एंड नोईज एयर पॉल्यूशन एड इकोलोजी यह एक छोटा सा टोपे इसमें इसमें चेप्ट जन्रल मेथड़ोलोजी क्या क्या है उसकी चीज़ करेंगे ठीक है हम ए और बी पार् एक साथ कोanभी करेंगे और नौईज अल्योशन करके चैट को एक साथ हम आघ कर देंगे और यह तो हो गया बेसिक है ठीक है यह तो बेसिक है जो मैंने इसलवस आप देख लेना उकिसमे इसको 3 में ही कवर करेंगे फर्स्ट इन सेकिंड एंड थर्ड करेंगे यह एक वेश्य को गया कुछ डिटेल्स बताने के लिए बाकि नेक्स लेक्टर से हम इनुट नमबर फर्स्ट रो वाटर एंजिनेरिंग इस्टार्ट करेंगे इसक अव्य शकाहिव कड़ेन एक वालकता है और आप नोट्स तो परचेज करी सकते हो और कोई नहीं बात तो स्टूदेंटियूटि काई सब्सक्राइब नेएक नेक्सट्र ना बोल रहा हूं यह सब्जेक्ट है पढ़े खुद से पढ़ लेना रत लेना उसके बाद अगर कुछ चीज समझोगे हर एक सब्जेक्ट में तो इतनी शानदार समझ आएगी आप सोच भी नहीं सकते अगर आप सीधा ही समझने के कोशिस करोगे तो फिर कुछ नहीं है बेटे रहे जाओगे आई एक सेलेक्शन करना है तो पहले नोट्स को ले करके पढ़ो खुद से जितना हो सकते समझ नहीं आए तो भी एक बार हाथ के नीचे से उनको निकालो पढ़ो एंड उसके बाद में समझोगे ना तो फिर बात यह लगे रहते हैं कि बाकि आगए आपके मर्जिए आप इंजिनियर हो समझदार हो समझते हो ओके ओल्दवेस्ट